Hey guys, thank you so much for joining in. Guys, WordPress series की इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि कैसे आप अपने पेजेस को नो इंडेक्स मार्क कर सकते हैं with the help of Yoast SEO plugin. देखिए, नो इंडेक्स होता क्या है, जब भी आप अपनी वेबसाइट में पेजेस बनाते हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट वो एज अ इंडेक्स्ड यानी इंडेक्स मार्क होते हैं। इस टैग का मतलब होता है कि आप सर्च इंजन को, जैसे सपोज गूगल को, बिंग को, याहू को ये बता रहे हैं या सिग्नल दे रहे हैं कि आपके इस पेज को इंडेक्स करना है और सर्च रिजल्ट पेजेस में दिखाना है। लेकिन कई बार आपके पास ऐसे सिचुएशन आती है कि आपको कुछ स्पेसिफिक पेजेस को सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस में शो नहीं करना है और उसके लिए आपको एक टैग लगाना पड़ता है जिसको बोलते हैं नो इंडेक्स। सबसे पहले ये देखते हैं कि क्या ये टैग आपकी वेबसाइट पर लगा होता है और लगा है तो किस पेज पर आप इसको कैसे देख सकते हैं। तो एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर हमें अपनी वेबसाइट के डैशबोर्ड के अंदर यहाँ से चलते हैं अपनी वेबसाइट के होम पेज पर और इस कोड को देखने के लिए आपको करना क्या है, आपको राइट क्लिक करना है और व्यू पेज सोर्स पर क्लिक करना है, या फिर शॉर्टकट है कंट्रोल you और मैक के लिए कमांड you. तो व्यू पेज सोर्स पर क्लिक कीजिए और ऊपर अगर आप यहाँ पर देखेंगे ये पर्टिकुलर लाइन जिसको मैंने हाईलाइट किया है, meta robots content index and follow. It means इस पेज को आप बता रहे हैं गूगल सर्च इंजन को या किसी भी सर्च इंजन को कि इसको इंडेक्स करना है और इस पर जितने भी लिंक्स हैं उनको फॉलो करना है। बट अगर इसका जस्ट ऑपोजिट करना है तो वो आप कैसे करेंगे, इसके लिए वापस आते हैं हम लोग अपने WordPress डैशबोर्ड में और योस्ट प्लगइन अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो उसकी हेल्प से ये कैसे कर सकते हैं वही हम लोग सीखने वाले हैं। इसके लिए आप आएंगे पेजेस में और जिस भी पेज को आपको नो इंडेक्स मार्क करना है उस पेज को आपको एडिट करना है। तो हमने अभी होम पेज देखा है, हम होम पेज को ही as a no index mark करेंगे। तो यहाँ पर ये फ्रंट पेज है हमारा और इस पर क्लिक करेंगे एडिट, और एडिट करने के बाद जो Yoast SEO plugin है उसकी जो सेटिंग्स है वो आपको बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर दिखाई देगी। तो ये जो आपका एडिटर है इसको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और यहाँ पर Yoast SEO की जितनी भी सेटिंग्स हैं वो आपको दिखाई देंगी। थोड़ा सा आपको स्क्रॉल करना है और यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा आपको, that is advanced, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर अगर आप देखेंगे फर्स्ट ऑप्शन है allow search engines to show this page in search result. By default her page के लिए यस है। अगर आप इसको एज अ नो इंडेक्स नहीं दिखाना चाहते तो इसको नो कर दीजिए। और इसके बाद should search engine follow links on this page, और इसको भी आप नो कर सकते हैं। अब गाइज यहाँ पर एक Disclaimer है, ऐसा नहीं है कि अगर आपने अपने पेज को नो इंडेक्स मार्क कर दिया तो ये गारंटी है कि गूगल या कोई भी सर्च इंजन इस चीज़ को मानेगा और वो आपके पेज को नहीं दिखाएगा। इसकी 100% श्योरिटी नहीं है। ये सिर्फ गूगल या किसी भी सर्च इंजन को सिर्फ ये इंडिकेट करता है कि आप एज अ वेबसाइट ओनर नहीं चाहते इस पेज को सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस में दिखाना, बट ये अप टू सर्च इंजन है कि वो आपके इस रिक्वेस्ट को या इस टैग को कितना कंसिडर करता है। हो सकता है कि आपके नो इंडेक्स मार्क करने के बाद भी वो जो पेज है वो सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस में शो होता रहे, तो उस केस में आपको फिर दूसरे मेथड्स ट्राई करने पड़ते हैं। लेकिन अगर आपको फिर भी नो इंडेक्स मार्क करना है Yoast SEO की हेल्प से, तो ये आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो ये दो चेंजेस करने के बाद आप इसको कर दीजिए अपडेट, और इसके बाद आप देखते हैं कि क्या हमारे होम पेज पर जहाँ पर पहले इंडेक्स और फॉलो लिखा हुआ था क्या कोई चेंज आया है। वापस रिफ्रेश करते हैं इसी कोड को, और यहाँ पर अगर आप देखेंगे सेम लाइन है, बट अब यहाँ पर हो गया है नो इंडेक्स और नो फॉलो। It means हम सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस में इस पेज को नहीं दिखाना चाहते, इसलिए हमने इसको मार्क कर दिया नो इंडेक्स, और इस पर जितने भी लिंक्स हैं उनको भी फॉलो नहीं करवाना चाहते या हम नहीं चाहते कि बॉट्स उनको एक्सेस करें या इंडेक्स करें, तो हमने लिख दिया नो फॉलो। तो Yoast SEO की हेल्प से, Yoast SEO plugin की हेल्प से आप ये काम बहुत ईजिली कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, thank you so much, have a nice day.